हेलो विद्ध्या थे मित्रो ग्नानपच चैनल मा हूँ आपनू स्वागत करूचू अहीं आपने रुगवेदिक काल विशे माहेती मिड़ुशू जे आपने विशेवार तबक कम मा मेडवीशू रुगवेदिक काल विशे वाद करता पहला आपने आर्यो विशे माहेती मिडवी ले तो गया लेक्चर मां आपने जोयू हतु तेम इश्विशन पूर्व सत्तर सो पच्चास टी आसपास हडपा सब्यता पतन ना आर्यो है छे त्यार बात भारत मां आर्यो नू आगमन्त है तो चालatories पहला आपने आरयो विशे माहेती मिडवी ले तो ओगणिस्मी सदी मां आर्यो ने एक वंस अथ्वातो जाती तरीके आउलक्वामा आता ता परंतु विश्मी सदी मां साबित करिए के आर्यो एक कोई जाती विशे एक सब्द न नथी परंतु ते एक बासिक पद छे, भारत मा इस्विशन पूर्व पंदर्शो ना थोड़ा समय पहला आर्यनू आगमन थाई छे, त्यार बाद भारत मा तेवो अपगानिस्तान, पंजाब अने पश्चिम उत्तर प्रदेश ना बो भाग मा रहता था, रूबवेद मा अपगानिस्तानी कुम्बात था अन्य नदियों नो उल्लेक प्राप्त थाए, छे, त्यो भारत नी सप्त सिंदू, एटले के, साथ नदियों विशेपन जानकार हता, जैम के सिंदू, जैलम, चिनाब, रावी, सतलु, सरजवतिना जानकार हता, साथे जिते भारत ना बाहर ना देश, त्यार बाद अपगानिस्त परवत ना बाहर ना देश, त्यार बाद पंजाब मा, त्यार बाद पच्चिम उत्तर प्रदेश, एम, एम भारत मा तेओ, विशरता गया आता, पहड माटे आरियों भासा मा एक समान सब्द न थी, त्याना परती एवों नक्की थायू के, एक समय आरियों एकत जग्या रह आता, त्याना त्यामने परवत नो संपर्क नोतो, जेम जेम त्यों विखूटा परता गया, त्याम परवत ना संपर्क मा आता गया, आथी परवत माटे त्यामना सब्द एक समान नोता, आथी कई शकाय के आरियों भारत नी भारती आवेली प्रजा छे, त्यों हीम वर्ष पोद्पतानू अनुमान रजु करेचे जैमा दायानान सरस्वती कहई छे के आर्यो नू आगमन टिबेट माथी भारत मा थायोतु तथा मैक्स मुलर नू क्या हूँ छे के आर्यो मत्य इस्सया माथी आव्याता औने त्यार बार लोकमानने तिल्लके पोतानी बोक्त आर्कटि दिवस औने चो मेनानी रात्रीन उल्लेक चे आव तो मात्र उत्तर द्रू परज होय चे जे वेद ना आधारे तेमने किदू अवेस्ता ना आतारे सुगेदू ते विसेवात करे तो अवेस्तामा लख्यू छे के तेमना देवता अहूर मज्जद है जे देशनू निर्मान क खिम वर्षा थता आर्यों तेमनी जन्म भूमी छोड़ी देवी पड़ी अती अने लोक मानने तिल्लक ने आ वात नो बहुच उच्छा इत्यास्कार सम्मत चे त्यार बात अविना चंद्र दासे एवु जनावियो तो के आर्यों सब्त सिंथू ना मुड निवासी चे तो ते आर्यों साहित्य अन्यत्र पण क्या एक मड़ू जो ये जें क्या बहार थी मड़तू न थी रूगवेद नी रूचाव प्रमाणे तेना रचेत आन उद्गम सान पंजाब नी आसपास नूज हतू आने तथा तेमने एक बीजो भी वात कही हती के गउं अने जों आर्यों न अन्यमovan फश्माद से वात करें तो वेदिक साहित्य तेने समझता पहला अपने आर्यों डायक्रामे समझी लए तो वेदिक साहित्य तेने सम्मई नी रचना आधारे बे भागमा वह द्गमा मावीट चे तो जे साहित्य शाहित्या पूरव पंदर शो थी इस्वीशन पूर ग्रंतों कहे छे तैमनी रचना रूग वेदिक साही तैटले कि इश्विशन पुर्व पंधर स tänज होथी इश्विशन पूर्व एक हजाना समय वचे थाई याती ती ने रूग वेदिक साही तो गलिक वन्ताइब ऑक सैब कहा है तो जे वेदों ुरौर कियोदा कौने क स, क and 동 વેદ એ શ૫ૂતી ગ્રંથો ચે જે વીશે આપણે હંડાચ આગ્યાક વાત પરિશું करीशू तो उत्तरवेदिक साहहीत्य के जithe रुषी मुन्यो द्वारा लखायेला हो तेने उत्तरवेदिक साहीत्य एटले के सुम्रूतिक ग्रन्थो तरीक जो सबसंतर चनल सीविक आरवाद बाद करिए ते वी供 ते ईद मनेत करिंगे दकाने कहरलेकन केकले गहरानार आहजुआ आप एडार की ऑन्य धन किया कतार बात ऊप निशत औने त्यार बात आपने चारे वेदो विशे चर्चा करी शूुंँँ हवे रूगवेधिक सहित्य विशेवाद करे तो रूगवेधिक सहित्यानों समई 2800thi 2800 वत है आज संग clear दर्मियान भारत रूगवेद puta आठ बन करेसे विशेवाद करेस। तो इस्वीशन ओग्रिशोने साथ मां एस्या माईजर ना बोधाज कोई नामना स्ताने थी प्रोफेसर हंगो विकलर ने एक सिलालेक मड़े होतो जैमा इस्वीशन पूर्व चाउश ना प्रारंब मां मित्नानी अने हिंती लोको बचे थहले को एक संधीन उल्लेक छे तथा स साथे अन्य देवतानी साथे मित्र वरूर इंद्र अने नास्तया देवो नो उल्लेक पन छे आज देवो नो उल्लेक आपने रुगवेदिक साहित्य मां थी प्राप्त थाय चे आना आध्यार कई शकाई के आ साहित्य ते शमय दर्म्यान रचायू हसे हवे सुरूती पनोपकन साम्पडिने कंठस्करीने याद रखाय होवा थी शुरूती ग्रंथों कहवाई चे शुरूती नो अर्थ छे जे सामपडवामा आवियू चे ते वेदिक ग्रंथों मां आपवामा आवेला उपदेश रुसी मुन्यों ये ब्रह्माना मुक्ती साम्पड़ आता अ अने शुरूती ना उपदेश ब्रह्मा वाक्य मनाय चे याने के सर्वता सत्य क्याम के तेमन उदबव ए ब्रह्माना मुक्मा थी थयो हतो हवे आ वेदों नी रचना विशे बे अलग-अलग वार्ता छे तेमा प्रथम पहले वार्ता विशे वाद करे तो प्रुत्वी अने मनुषय ने उत्पत्ती समय इस्वर चार रुशियो अगनी वायू आदित्य अन्य अंकिराने अनुक्रमे रुगवेद यजूर्वेद सामवेद अने अथर्व वेद नू ग्ण्यान आपियो हतो आ रुशिय पोताना सिस्यों ने आग्ण्यान आपियो अने तेज रिते पोली ने अने साम्पडी ने ठतो रहें। अने यजूर्वेद वीशे ग्ण्यान आपियो तथा जैमी निने साम्वेद वीशे अने सुम्मन तुने अथर्व वेद वीशे ग्ण्यान आपियो हतो। गणे भुको मां कुरुष्ण द्वैपायन रूसी अने वेद वाज अलग अलग बतावाई चे परन्तु कुरुष्ण द्वैपायन रूसी एज वेद व्यास चे ते वाद खास याद रागजो। त्यार बात रूक ने धर्म यजुहने मोक्स सामने काम अथर्व एटले अर्थ पन कहवाई चे आनाज आधारे धर्म सास्त्र अर्थ सास्त्र काम सास्त्र अने मोक्स सास्त्र नी रचना थाई चे एटले के रूक वेद ना आधारे धर्म सास्त्र तथा यजूर वेद ना आ आधारे मोक्ष सास्त्रनी तथा सामवेद ना आधारे काम सास्त्रनी और अथर्व वेद ना आधारे अथर्व सास्त्रनी रचना थाई छे आम वेदोनु ग्ण्यान साम्भडी ने कंठस करी ने याद रखायू त्यार बाद समायां तरे लखान अने छपपाय नी सुविदावस हो दाई ते पचि ओग्णिश्मी सदी मा वेद पुस्तक रुपे मडवा लागयू परम कुरुपाडू परमात माय सुष्टी नी रचना करी त्यारे मानवने नी सहाय अवस्ता माँ छोड़ी दिदो नती शुष्टी ना सर्जन नी साथेज स्रेष्ठ मानव एवा रुष्योनु सर्जन करी त्यारने आ सुष्टी मा केविड ते रहवानु तेग नयान पन द्वारा अप्पाईलू आग न्यान तेज वेद रूसियों आग न्यान समग्र जगत ने आपिव आ अर्थ मा वेद ने जगत नू बंधारन कई शकाई जैना घडवा या परमातमा स्वयम छे त्यार बाद वेद साहितेनी प्रसिष्ट संस्कुरूत करता कईक बिन एवा प्राचिन संस्कुरूत मा लखायू छे जैने आर्थ के वेदिक संस्कुरूत तरीके ओडखवामा आवे छे वेदोनू संकलन महर्शी कृष्ण द्वय पायन इतले के वेद व्यासेच करू छे जे बागवत पुराननों समावेश थाय छे महर्शी वेद व्यासना आ अध्बूत प्रदानने ध्यानमा लईने आजे पन स्रिमत बागवत के अन्ये कोईपन कथा पाठमा ग्रंथ के कथा कार्नी बैठकनी जग्या व्यास पिट तरीके ओडखाय छे हवे आपने वेदो नी लिपी विशेवाद करे तो वेदो नी 28,000 पांडू लिपी जे भारत ना पूणे ना बंडार कर ओरियेंटल संस्वतन संस्तामा राखवा मा आवी छे एमा थी रुगवेद नी 35 पांडू लिपी ओ खुबज महत्व पूण चे जैने युनेसको ये वार्षो यादी मा समावेश करयो चे तथा युनेसको नुए 158 सुची मा भारत नी महत्व पूण पांडू लिपी नी 38 यादी चे आ वाद खास यात राक्षों के 108 सुची मा भारत नी 35 पांडू लिपी नी 38 यादी चे त्यार बाद विग्णियान होई के खगोड सास्त्र यग्न वीधी के देवतावनी स्तूती बदूज चार वेद और एटले के यजूर वेद रुगवेद सामवेद अने अथर्व वेद मा प्राप्त थाए छे हवे आपने ब्रामन ग्रंधो त्यार बात आरणे़को त्यार बात उपनीशदो और आपने वेदो विशे माहिती मेळवीशु तो सवथी प curiosity ब्रामन ग्रंधो के जैनों विशे छे ते कर्म कांडवाद जैनी संख्या चे अडर अने जयामाती महत्वणी संख्या चे ते 4 वेदोना आप्रमाणच रूगवेद, जांवेद, यजुल वेद अने अथर्ववेद हवे आपने समझीशू के कोईपन मंत्र सहीता ये वेद क्यारे कहेवाई चे तो कोईपन मंत्र सहीता मां जैरे ब्राम्मण ग्रंथो आरण एको अने उप निसदो उमेरो थाए छे त्यारे ते वेदमा परिवर्थन पामे चे उदारण तरी के रूग वेद ने पोतानी मंत्र सहिंता हसे त्यार बाद रूग वेद ने पोताना ब्राम्मन ग्रंथो असे और रूग वेद ने आरण युको अने उपनिसदो पन पोताना हसे आ चारेणों ज्यारे उमेरो थाय चे त्यारे रुग वेद मा परिवर्तन पामे चे तेविज रिते यजूर वेद ने पन पोतानी मंत्र सहीता ब्रामबण ग्रंथो आरण को ने उप निशदो हसे आम कोईपण वेद नू आपने ग्न्यान मेडवू होय तो तेना पेला ब्रामबण ग्रंथो त्यार बात आरण को अने त्यार बात उप निशदो नू ग्न्यान होवू जरूर चे तोज आपने वेद विशे जानी सक्वेशू हवे तेने सब्दो द्वारा समझे तो मंत्र सहिता ब्रामबण नो आरेण को ने उप निशदो दरेक सहिता आमा उमयराया चार सहिताओने लगता समक्र साहित तेने रूगवेद यजूरवेद सामवेद अने अथर्ववेद तरीके ओडखवामा आवे चे हवे आपने मंत्र सहिता विशे बीजी माहिती मेडिशू तो वास्तव मां मात्र वेद मंत्र सहिताओच इश्वर्य ग्ण्यान चे ब्रामण आरेणेक उपनिशद उपवेद छ दर्शन सासर गीता जेवा बिजा ग्रंतो रुश्यो द्वारार चायला चे हवे आपने आ चारे ने इटले के मंत्र सहिता ब्रामणों आरेणेकों उपनिशदो नेव्य भागमा वेच एक छेते मंत्र भाग अने एक छेते ब्रामण भागमा कोणी कोणी गणत्री करीशु तो ब्रामण ग्रंतो ने आरेणेक उपनिशदो ने जैरे मंत्र भागमा आपने मंत्र सहिता ने गणत्री करीशु ते विशे समझे लेए तो आपने तो आ समो मुख्य बे भाग चे मंत्र भाग अने ब्रामण भाग वेद दोव मंत्र भाग सहीता कहई वाय छे अने आ सहीता वह विशे जमा कत्फन और वणन छे प्रह्म भाग ब्रह्मन ग्रन्थो आरण एको अने ऊप निशादों नोग शमावेज थाई छे त्यार बाद हवे आपने पूर्व मिमांस दर्शन औने वेदांथ दर्शन विशे निवाद करी लए तो पहला त्रण बाग एटले के मंत्र सहीता ब्राभ्मन औने आरणे को बागोंने पूर्व मिमांसा दर्शन कहे छे जेमा कर्म कांड नू वर्णा छे जहारे उपनी सदोंने वेदनों अंतिम बाग होवा थी वेदांत दर्शन तरीक ओडख्वा मा आवे छे अने तेमा ग्ण्यान कांड नी चर्चा छे हवे आपने ब्रामण ग्रंथों वी से माहीती मिलू छो तो सवती पहला ए जाने लेए के ब्रामण ग्रंथों नी रचना सामाटे थाई हाती तो वेदिक सहीता हाती जे पद स्वरूपे हाती अने तेने समझवा माटे थाईने ब्रामण ग्रंथों नी रचना थाई हाती आती ब्राम्मन ग्रंथों मां वैदिक मंत्रों नी व्याख्या करवा मां आवी छे आथिक कई शकाए के वैदिक सहिता ने सडर भासा मां समझवा मां टे ब्राम्मन ग्रंथों नी रचना करवा मां आवी छे वैदिक सहिता पचित तरत जे ब्रांवन ग्रंथों रचाया हाता तो ते क्रम विशे वाद करे Bye T कुंपण वैदिक सहीता ने समझ वा माट थे सोथी पहला है !!! आरण हम उंकों रचाया ताने शम्मास शेज़ाओना स्वकी आपैलैं शनी मुझापैस वाद्रेगू तो आमा वान प्रास्ताश्रमदर्मेन रुसे मुनियों जंगलमा रहने पोताना जेपन कोई अनुबव थाता हाता कि ते सुखाता हाता तता ते कई अउसिदनों उप्योelect करता हाता ते तमाम अनुबवना आधारे जे ग्रंथनों नीर्माण करे छे तेने आरने कहे छे हवे तेने आपने सब्दो द्वारा समझे तो ब्राम्मन ग्रंथों ना बाग रूपे आरणेक ग्रंथों नी रचना थे जेमा थी अत्यारे 6 ग्रंथ उपलब्द छे अने तेमना नाम आ प्रामान चे आत्रेय, सांखायन, कौसित की, तैत्रेय, मैंत्रायनी अने ब्रुहाद आरणेक एटले एवा ग्रंथों के जैनी रचना जंगल ना अत्यांत सांती में वातारण मां थाई चे अन्य जैनू अज्यान ते जिंतन पन जंगल मां 21 जीवा, सांती प्रिय वातारण मां थःू छे तथा आर्ण एक ग्रंतों नी सवथी मोटी विशेस्ता ए छे के ते आध्यात्मक चिंतन ना आधार पर रहेलू छे तथा तेनों मुख्य विशे ए उपास ना छे तेमा आत्मा अने ब्रह्मा विशे उच कोटी नू चिंतन प्रस्तुत करवा मा आविव छे तथा अरण एटले जंगल थाय छे हवे उप निसद विशे वात करिये तो उप निसद नू बिजु नाम छे ते वेदांत छे उप निसद नी रचना कोणे करी ते विशे माहिती न थी वेद साहित येनों अंतिम बाग होवा थी ते वेदांत ना नामे प्रसीद छे उप निसद त्रण सब्दों माधी बने लो छे एटले के उप मतलब समीप नी एटले नीचे औने सद एटले ब्यासू आथीज उप निसद एवा ग्रंथों ने कैवाय चे जैनों अब्यास घुरुनी समीप नीचे ब्यासी ने करो जोए उप निसद नी संख्या विशे वाद करे तो 108 जेटला उप निसद छे परंथो त्यमाती महत्वना बार चे हवे ते बारना नाम आप नमाने चे इस उपनिसद, कैन उपनिसद, कंठ उपनिसद, प्रश्न उपनिसद, मुंडग उपनिसद, मांडु का ये उपनिसद, तैतरी ये उपनिसद, अैतरी ये उपनिसद, छांदोग ये उपनिसद, ब्रुहदारणे का उपनिसद, कौतित के उपनिशद औने स्वेतास्वतर उपनिशद आती संक्राचारे वीश एवू कहवाए छे के अत्यारे रहेला बार उपनिशदों मां थी त्यमने अग्यार उपनिशदों पर बास्य रज्याता औने त्यों हिंदु संस्कृतिना प्रथम आचारे गणाये छे उपनिसदों ना वेदों न निबंध पन कहवाए चे तेमा उच्च कक्सानू दार्षानिक विवेचन मडे छे दर्षन एटले के आत्माने परमात्माने मलावानी वात होय तेने दर्षन कहे चैने आ ग्रंथों मा वेदों ना निशकर्ष आपवामा आवेला चे अर्थाद वेदों अर्ग अथवातों निचोड उपनिसदों मा आपवामा आवेलो चे उपनिसदों नू एत्यासिक महत्व ए छे के तेमा थी जानवा मले छे ते समय आर्यों ना जीवन ना वर्ण अने वर्ण स्त्रम वैवस्ता उंडा मूड नाखी चुकी हती आथी उपनिसदों ना आपणिसदों निचे आपने एवी माहीती मड़े छे के जे वर्ण रेने लाईने जे फरक हता ते त्याँ आवी गया हता हवे आपने उपनी सदोंनु महत्व कई रिते छे ते विशे वाद करीशू तो सवथी पहला आपने चांदोग या उपनी सदोंनी वाद करीशू के चांदोग या उपनी सद जे सवथी जुनों छे तो त्यामा सु लख्यू चे ते विशे वाद करे तो सपश्ट रिते સ્તિજ વસ્તુ અંતરક્ષમાં થી આવી છે અને અંતરક્ષમાં પાચી ફરે છે અંતરક્ષમાં જણવાશ્તાન છે અન प्रथम करवा मावियती तता चांदों कि उपनिशत ए प्रश्णोतर स्वरूपे चे त्यार बाद आपने वाद करीशू ते ब्रुह दारनेक उपनिशत जे सवथी ने मोटो उपनिशत चे त्यार बाद आपने वाद करीशू मांडूक के उपनिशत नी जे सवथी नानो उप प्रसीद सांती मंत्र आपेलो छे अने जे महात्मा गांदी आ सांती मंत्र अन्थी प्रपावित थे ने कईू हतु के सर्व उपनिशदों अने बधाज ग्रंथों नास थे ने राक थे जाए परनतु ज्यां सुनती आ सांती मंत्र हिंदूों ना मनमा सच्वय रहे से त्यां सुनती हिंदूत्व जिवीत रहे सक्षे आ वाक्या कया उपनिशदों आधारे कही होतु कातो कया उपनिशदों रहेलो सार हतो तेना आधारे कही होतु तो त्या आवसे ते इसोपनिशदों आ आवियू छे त्यार बाद करीशू मुंडोक उपनिसद मा जमा सत्यमेव जयत्ते सुत्र आपेलू छे जयमा थी आपने लिदू छे त्यार बाद बाद करीशू ते कैनोप निसद नी जे पधमा रचायली छे बाकीना बता घद अने पध स्वरुबेचे परंतु कैनोप निसद मात्र ने मात्र पधमा रचायलो उपनिसद छे त्यार बाद वाद करीशू ते प्रश्णोप निसद मा छो विद्याट्यो अने रूसी पिपलाद वचे नो तत्व ग्ण्यान समवाद छे हवे मोगल बाद चा सा जहानों सवथी मोटो पुत्र दारा सिकोह दिल्धीनी राज गादीना उत्रादिगार होवा उप्रांत एक उच कोटीना विद्वान हता त्यामने गिता अने उपनिसद अने गितानो फार्सी मा अनुवाद कर्यो छे खास वाद यात राग जो के आपने सर्व प्रथम रुगवेद विशे वाद करे चुतो रुगवेद नी रचना इस्विशन पूर्व बार्सों ने आसपास तही हाती हवे रुगवेद नों मतलब सुथाय ते विशे वाद करे तो वेद एटले ग्णान तथा संस्कुरत मा पद एटले रूग जैनाप पर ठी रुगवेद नाम आविए छे अर्थात मननी सक्ति थी जे ग्ण्यान नुँआ अनुबव आपने करी चे ते ग्ण्यान छे ते वेद नुँग्ण जीवन माटे ना आवसएक अनुसाहसन अने ग्ण्यान नी वातो रुगवेद मा छे तेथा मनुबाई पंचाडु रुगवेद ने आर्यों ना जन्ड जीवन नी आर्सी कहियो हतो हवे रुगवेद अर्थ नो ग्रांत चे अर्थ इतले के नाणा मेडवा माटे श्रम जरूरी चे अने श्रम माटे उर्जा नी आवस एकता चे अगनी ए उर्जा अने सकती नू प्रतिक चे माटेज अग्नीने रुगवेदना मुख्य देवतागणवामा आव्याचे भारतना धार्मिक साहितेमा सवथी जूनु साहिते रुगवेद गणायचे तथा 4 वेदोमा कदनी द्रष्टी ए 4 वेदोमा सवथी मोटोचे रुगवेद मां भासा प्राकृतिक संस्कूत तथा वेदिक संस्कूत हती अने लिपी तरीके ब्रह्मा लिपी नूप्योग थयो छे हवे रुगवेद ना विबाजन विशे वाद करें तो रुगवेद नूँ विबाजन ब्या रिते करवा मां आवे छे ऐक चे अश्टक क्रम अने बिजू छे मंडल क्रम हवे अश्टक क्रम ना अधारे करवा मां आवे तो रुगवेद 38 बाघ मा विबाजन विबाजन चे तथा एक आठ नव अने दस मंदड ए नवा मंदड चे जैमा दसमो ए सव थी नव मंदड चे तथा एक मत प्रमाणे प्रथम अने दसमो मंदड बाद मा जोडवा मावलू चे कार्ण के तैनी बासा अन्ने आठ सुकतो थी अलक चे हवे रुगवेद मा दसमा मंदड मा आउसर दिनी संखे 125 जेटली बताव मावी चे जे 107 स्तान पर जोवा मड़े चे आप तथा रुगवेद मा गायतरी मंत्रा आपने 30 मंदड मा थी प्राप्त थाए चे जैनी रचना विश्वा मित्र नामना रूसिय करी चे तथा 10 राज यूद विशे महेती आपने 7 मंदड मा थी मड़े चे के जैनी रचना वसिष्ट रूसिय द्वारा करी चे हवे रुगवेद मा रहेला एक ती 10 मंदडों के जैनी रचना कोई 1 रूसिय द्वारा अथवा तो एक ती वधू रूसिय द्वारा थाए चे चेमा एक ती वधू रूसिय द्वारा थाएली चे तेवा मंड़ चे ते प्रथम मंड़ 8 मंड़ 9 मंड़ अने 10 मंड़ के जैनी रचना एक करता वधारे रूसिय द्वारा थाएली चे ताथा ब्याथी 7 जे मंड़ चे तेनी रचना कोई एक ज रूसिय द्वारा थाएली चे तेमा आ प्रमाण चे बिजा मंड़ नी रचना गुरुच मद रूसिय द्वारा त्रिजा मंड़ नी रचना चे ते विश्वा मित्र रूसिय द्वारा चौथा मंदर नी रचना वामदेव रुशी द्वारा, पांचमा मंदर नी रचना अत्री रुशी द्वारा, तता छठा मंदर नी रचना भरत द्वाज रुशी द्वारा, अने साथ मंदर नी रचना वसिष्ट रुशी द्वारा थैली चे हवे ब्यतृ मंदल्यवादकばाई गैर सूरी बीसें जिकरेवादकभ और करें जबुने कोई आत्मए वन्सकेन टवादक़ करें हवे आपने रूग वेदसें सुमकभादकभेद gjुर सुम्त एटले सु युक्त एटले के सारी रिते कहेवायलू छे ते प्रत्यक्त सुक्त मां अनेक रुचाओ छे रुचा एटले पाद तेमाच अर्थ युक्त चंदोबद मंत्रो रुचाओना समुने सुक्त कहे छे अवे रुग्वेद मां 10508 रुचाओ छे रुचाओ एट देवी देवताओना स्तुति माटे ना मंत्रो छे तता पाणी मुनीना व्याक्रण पर बास्य लकनार पतंजेली मुनीय भास्य ग्रंत व्याक्रण महा बास्य मां रुग्वेद नी एकवी साकाओ हती इवो उल्लेख करेयोँ छे आएकवी साकाओ गटी ने आजे 5 साकाओ रही छे तैमना नाम आ प्रमाने चे साकल साका वास्कल अथा बास्कल साका त्था आस्वलाईन साका संخाएन साका अने मांडू कायन साखा हवे आ पांच साखाव माथी पन अत्यारे मात्र साखल साखा उपलद चे तता सर्व प्रथम पद पाठ साखल ये कर्यों हवा थी तेने साखल सहीता पन कहिवाई चे हवे रूग वेद मां एक हजाने अठ्थेविश सुकतो चे हवे रूग वेद मां रहेला देवो वीशे वात करिये तो इंद्र अगनी सोम अने अस्विन ए रूग वेद ना मानिता देवो हता जे मां रूग वेद मां इंद्र नुनाम बसो पच्चास वार तथा अगनी नुनाम बसो वार तथा यमूना नदी नुनाम त्रण वार अने गंगा नदी नुनाम एक वार उप्द्योग मां लेवाईलों चे आम जानी सकाई के आर्यों एक यमूना अने गंगा ना पण जानकार हता हवे रूगवेद माँ पालतू प्राणियों तथा बाड को इतले के पुत्रों अने गोडाओ वगेरे बावतिक साधनों मेड़ा माटे अने इच्छाओ संतोस्वा माटे अनेक सुक्तों हता रूगवेद माँ बाड को ने इतले के पुत्रनी प्राप्ति माटे पन मंत्रों हता तथा एक बिजी वस्तू एचे के भारत माँ गोडाओनू आगमन ए आर्यों ना आववानी साथे तयू हतू ते पहला भारत माँ गोडाओ न हता तथा भारत नामन उल्लेक साथी पहला रूगवेद माँ वांचवा मडे चे तेना पर थी देश्टू नाम भारत वर्ष हसे तेवू अनुमान लगावी शकाय चे तथा रूगवेद माँ लख्यू चेके सरस्वती नदी किनारे भारत नामन एक राज्य हतू तेना पर अस्तूतिक माहीती पन जाणवा मडे चे जे पत्रच्वरूपे रहे लिछे रूगवेद ना ब्राम्मान ग्रंथों काय हाता तो 17 अने 20 कि जेमां महत्वा नोह तोते 12 तता रूगवेद ना RNA खता ते 18 कोसित की तता रूगवेद ना उपनिशत पंण हतां ते 33 अने कोसित की आगर आपने रूग वेद निवात करी हवे आपने यजूर वेद विशे महेती मिडवीशू तो यजूर वेद नी संथी चुटी पाड़ो तो यज बत्ता वेद मड़े छे जेमा यजनो अर्थ ताये चे यगन करवो औने वेद नो अर्थ ताये चे ग्नयान जे आपने आकड जोई गया हवे जेम प्राचिन भारतनी संस्कुरूती अन इत्यास विचे जानवा माटे रूगवेद उप्योगी छे तेज रिते प्राचिन यगन विधी विधानरी माहिती जानवा माटे यजूर वेद भात्वनों छे इतले के यगन केविर्दे करवो यगन मा केविर्दे बैसू तथा यगन मा कई-कई वस्तुनी जरूर पड़ से ते तमाम माहिती आपने यजूर वेद मा थी प्राप्त था चे यजूर्वेद मा 663 मंत्र रुगवेद मां थी लेवा मावे चे जे बद श्वरूप मां चे तता संस्कूरुत मां घद एकल यजू आना कारणे तेने यजूर्वेद कहे चे तता सौथी प्राचिन घद स्वरूपे होय तो ते चे यजूर्वेद अहीं खास वाद याद राग जो के एम पुछवामाव के सौथी प्राचिन पद स्वरूपे ग्रंथ कईयो तो ते आवसे रुगवेद तथा एम पुछवामाव के सौथी प्राचिन घद स्वरूपे कईयो ग्रंथ छे तो ते आवसे यजूरवेद जैना द्वारा यग न अथा पूजन करवा मां आवतू ते मंत्रों ने यजू कहवा मां आवतू मुलत ते कर्मकांड प्रदान चे एटले के यजूर्वेद नो मुख्य वीश ए कर्मकांड चे तेमां बलीनी प्रथा तेनी महता तथा विदियो नो उल्लेक चे यजूर्वेद मां सूक्त उप्राइंध अनुष्टाँ चे अनुष्टाँ ते समयनी राजकिय स्थितिनों पन परिचे आपे छे आपे छे आपने ते परती समझील शकाए कि आपने रूग वेदमां ती 60 Buffalo. 63 मंत्रों लिधा छे जे पद स्वरूपे छे तेज ते राजकिय स्थिती नी महाहिती आपे छे आथी कई शकाई के यजूर वेद मा पन राजकिय स्थिती नी परिचे आपने मडे छे तथा तेमा 40 अध्यानों अने 1115 मंत्रों छे हवे आपने यजूर वेद ने भाग मा विभाजित करी शू एक भाग छे ते सुकल यजूर वेद अने बीजो भाग छे ते कुरुष्न यजूर वेद तो आधित्य संप्राई दायना महर से याग्न वलकई द्वारा सूर्यानी आराधन ना करीने सुकल यजूर वेद मेडवामा आवियो छे सुकल यजूर वेद ए उत्तर भारत मा प्रचली छे तता सुकल के जे स्वेत रंग नों सुचक छे ए सुकल यजूरवेद मां मंत्रो स्पष्ट नियमित औने क्रम बंध गोटवेला छे हवे आपने कृष्ण यजूरवेद निवाद करे तो जयारे कृष्ण यजूरवेद ब्रह्म संपरदायनु प्रतिनी दित्वा करे छे तो जयारे कृष्ण यजूरवेद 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 य अने क्रम्बद गोठ वेला हाता जैरे कृष्ण यजूर्वेद मां मंत्रों अन्यमीत अस्पष्ट अने पच्रंगी गोठ वेला चे तथा यजूर्वेद नों अभ्यास करता जानवा मले छे के आर्यों सब्त सिंदूती कुरों क्षेत्रमां अवे स्ताणांतीर थै रहे हाता तथा यजूर्वेद मां एपन गनात थाए छे के त्यों प्रक्रुती पुजा थी पर्थवा लागे हाता अने जाती प्रथानों आरंब थाई चुक्यों हतो आत्मा माहिती आपन ने यजूरवेद मां थी माड़े चे त्यामा पन खास quitting यजूरवेद मां थी प्राप्त थाय पुपण जोजमें सविताफल टो मादाम और सव्यों और सोजमें गाई साकाई येवहों येवहेशता वीम साँफल संगीत नूँ उद्गम स्त्रोत सामवेद छे आथी कई सकाई के भारती अमा संगीत नूँ सवथी प्रथम साहित्य होय तो ते छे सामवेद तेमा मात्र 66 मंत्रों ज नवा छे आथी कई शकाई के सामवेद ने पोताना 66 मंत्रों छे बाकी ना मंत्रों कोई ना कोई वेद मां थी लेवा मावया छे जेमा थी मोटा भागना मंत्रों ए रुगवेद मां थी लेवा मावया छे ते विशे बात करे तो सामवेद मां 824 मंत्र पंचो तेर मन्तरों ने चोड़ी ने बाके रेला बद्धा मन्तरों रूग्वेद मा अथी ये लेवाम आवयाचे सामवेद ना मोटा भाग ना मन्तरों इरुग्वेद मांती लेवाम आवयाचे ये वाद खास याद रागजे सामवेद ना मंत्रो गावाती मनने अपपार सांती मले छे हवे सामवेद ना ब्रामण ग्रंतो वीशे वाद करे तो तेना ब्रामण ग्रंतो तांडिय औने जैमिनिय छे भवे आपने अथर्व वेद वीशे माहिती मेडवीशू तो अथनू अर्थ ताय चे मंगल अथवातो कल्यान अने अथर्वन अर्थ ताय चे अगनी तता अथर्वन अर्थ ताय चे पूजारी आम अथर्व वेद ने बे भागमा वहच्वामा आवेलो चे अथर्व वेद मां लखेला मंत्रो ए भूत पीसा चोने भगाडी मनुसे नू कल्यान करता होवा नी मान्यता चे तथा त्रोण वेदोर नी रचना ना गणा समय बात अथर्व वेद नी रचना थयोती तथा अथर्व वेदणी रचना ए आर्यो द्वारा न तथा अनार्यो द्वारा थैली हुए तेवी पन एक मान्ने ता छे त्यामा अमुक मंत्रो रुगवेद तथा सामवेद मां थी लहवा मां आवया चे अहीं खास वाद यात राग जो के अथर्व वेद ना घणाखरा मंत्रो ए रुगवेद अने सामवेद मां थी लहवा मां आवया चे अधर्व वेद विश अध्यानों माँ विभाजी छे औने जैमा 5687 मंत्रो छे अवे अधर्व वेदना ब्राह्मण गरंथ नी वाद करें तो तेनो ब्राह्मण गरंथ छे ते गोपत जैमां गायत्रिमाटे समझू दीजे तता अथर्व वेद नो आरणेक ग्रंद नथी ते खास याद राग जो के अथर्व वेद ने कुईपन आरणेक ग्रंद नथी तता अथर्व वेद ना उपनिसद विशेवाद करे तो मुंडक उपनिसद छे के जेमा थी आपने सत्यमेव जैते लिदेलू चे तथा एनो बीजो उपनिशत चे ते मांडू के उपनिशत चे ते सौथी नानो चे खास वात याद राक्रुजो के सौथी नानो उपनिशत ए मांडू के उपनिशत चे जे अथर्व वेदनो उपनिशत चे विद्यार्थी मित्रु आद्ना लेक्चर मां आपने चार वेदो वुषे, त्यारबाद ब्राह्मण ग्रन्तों, त्यारबाद आरणेखो, अने त्यारबाद उपनीशतों वीषे महीती मेडवी तो आ वीडियो मां रहली महीती आपने केवीलागी ते वीषे कमेंट करो जो वीडियो पसंद आवे हो तो प्लीज लाइक करो तथा तमारा विद्याति मित्रों ने सेर करो अने साथे तमे पन सब्सक्राइब करो आ वीडियो मारे हले कोईपण महाईती सुधारवानी जरूर होए तो जरूर पतानी कमेंट वारा जणाव सो आपार